हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं class 8 की आपकी SST की worksheet नंबर 26। डेट है आपकी 18 जनवरी 2021। आज की वर्कशीट आपके पाठ्यपुस्तक सामाजिक और राजनीतिक जीवन के पाठ 8 हास्यकरण से निपटना से ली गई है। आज के वर्कशीट में हमें बताया गया है कि आज हमारे देश के आदिवासी, दलित, मुसलमान, औरतें एवं अन्य हाशियाई समूह जागरूक हो चुके हैं। जैसा कि हमने लास्ट वर्कशीट में पढ़ा था कि हमारे समाज में बहुत से ऐसे वर्ग हैं जो हाशियाई की स्थिति पर आ चुके हैं, जिसमें से आदिवासी, दलित, मुसलमान, औरतें और भी कई सारे वर्ग हैं। ये सभी लोग पहले के मुकाबले आज के समय में बहुत ज़्यादा जागरूक हो चुके हैं अपने अधिकारों को लेकर, क्योंकि इन्हें समाज में बहुत अलग थलग कर दिया जाता है। लोग मतलब अपना जै, अपने जैसे नहीं समझते हैं, ठीक है। और यह दलील दे रहे हैं, यानी ये लोग ये दलील दे रहे हैं कि एक लोकतांत्रिक देश का नागरिक होने के नाते उन्हें भी बराबर के अधिकार मिलने चाहिए। इन लोगों का इन लोगों का कहना है कि जैसे बाकी लोग होते हैं वैसे हम लोग भी हैं, तो हमें भी बराबर के अधिकार मिलने चाहिए, ठीक है। और उनके अधिकारों की रक्षा होनी चाहिए और उनके अधिकार जो कि संविधान में उन्हें मिले हैं उन अधिकारों की रक्षा होनी चाहिए, क्योंकि हमारे अधिकार, हमारे संविधान में हम सभी को मौलिक अधिकार मिले हुए हैं और सभी लोग समान हैं ऐसा बताया गया है। यहाँ तक कि उनमें से बहुत सारे लोगों ने अपनी चिंताओं को दूर करने के लिए संविधान का सहारा लेते हुए मौलिक अधिकारों का प्रयोग भी किया है, ठीक है। मौलिक अधिकारों का उपयोग करना, जहाँ तक हाशियाई तबकों की बात है, उन्होंने इन अधिकारों को दो तरह से इस्तेमाल किया है। जो हमारे मौलिक अधिकार है, टोटल छः मौलिक अधिकार हैं, तो इन मौलिक अधिकारों को उन्होंने दो तरह से इस्तेमाल किया। पहला, अपने मौलिक अधिकारों पर जोर देते हुए उन्होंने सरकार को अपने साथ हुए अन्याय पर ध्यान देने के लिए मजबूर किया है, और दूसरा, उन्होंने इस बात के लिए दबाव डाला है कि सरकार इन कानूनों को जल्दी लागू करे। कई बार हाशियाई तबकों के संकट की वजह से ही सरकार को मौलिक अधिकारों की भावना के अनुरूप में कानून बनाने पड़ते हैं। तो अपनी स्थिति को सुधारने के लिए जितने भी हाशियाई समूह हैं वो हमेशा गवर्नमेंट से मांग करते रहते हैं कि उनकी स्थिति को सुधारने के काम किए जाए, ठीक है। इसके अलावा संविधान के अनुच्छेद पंद्रह में अनुच्छेद पंद्रह में कहा गया है कि भारत के किसी भी नागरिक के साथ धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो हमारे संविधान में कई सारे अनुच्छेद दिए गए हैं, उसमें से जो अनुच्छेद नंबर 15 है आपका, अनुच्छेद 15 है, उसमें ये बताया गया है कि भारत का कोई भी नागरिक उसके साथ ना धर्म के आधार पर, यानी वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, किसी भी धर्म का हो, ना उसकी नस्ल के आधार पर, ना उसकी जाति के आधार पर, ना लिंग यानी स्त्री पुरुष होने के आधार पर, और ना ही जन्म स्थान के आधार पर कोई भी उसके साथ भेदभाव कर सकता है। समानता के अधिकार का हनन होने पर दलित इस प्रावधान का सहारा ले सकते हैं। अगर कभी भी दलितों के साथ असमानता का व्यवहार होता है तो वो इस प्रावधान का सहारा ले सकते हैं, ठीक है। और वैसे ही जो अनुच्छेद सत्रह है आपका, संविधान के अनुच्छेद सत्रह के अनुसार अस्पृश्य अस्पृश्यता या फिर छुआछूत का उन्मू-, उन्मूलन किया जा चुका है। छुआछूत जैसे पहले के टाइम पे हमारे समाज में छुआछूत बहुत ज़्यादा था, ठीक है, जो एक वर्ग होता था उसे समाज का जितना भी काम करना पड़ता था, लेकिन उसको देखने से या टच करने से भी जो बड़ी जाति के लोग होते थे वो दूर रहते थे, ठीक है, उनको टच नहीं करने देते थे, अपनी चीज़ों को अपने आसपास नहीं आने देते थे। इसके अलावा जो कुएँ वगैरह का पानी होता था, सार्वजनिक चीज़ें होती थी, उसको भी इस्तेमाल नहीं करने देते थे। इसका मतलब यह है कि अब कोई भी व्यक्ति दलितों को पढ़ने, मंदिर में जाने और सार्वजनिक सुविधाओं का इस्तेमाल करने से नहीं रोक सकता। अतः छुआछूत अब एक दंडनीय अपराध है। तो अगर आज के टाइम पे ऐसा होता है कि किसी के साथ छुआछूत के आधार पर भेदभाव होता है तो वो एक दंडनीय अपराध माना जाता है, ठीक है। हाशियाई तबकों के लिए कानून। संविधान को लागू करने के लिए राज्य और केंद्र सरकारें जनजाति आबादी वाले या दलितों की अधिक आबादी वाले इलाकों में विशेष प्रकार की योजनाएँ लागू करती हैं। कई स्थानों पर दलितों और आदिवासियों को सरकार की ओर से मुफ्त या रियायती दरों पर छात्रावास तथा शिक्षा संबंधी सुविधाएँ उपलब्ध कराई जाती हैं। तो हाशियाई तबकों की स्थिति में सुधार करने के लिए गवर्नमेंट कई तरह की योजनाएँ भी लागू करती रहती है, जैसे कि वो छात्रावास की सुविधा देती है, इसके अलावा शिक्षा संबंधी सुविधाएँ देती है, ठीक है, आरक्षण देती है। असमानता को ख़त्म करने के लिए आरक्षण की व्यवस्था भी की गई है, जिससे शिक्षण संस्थानों और सरकारी नौकरियों में दलितों आदिवासियों के लिए सीटें आरक्षित रहती हैं। कॉलेज, खास तौर से मेडिकल कॉलेज में दाखिले के लिए न्यूनतम अंक सीमा तय की हुई है। साथ इनके लिए विशेष छात्रवृत्ति का भी प्रावधान है। तो गवर्नमेंट आरक्षण का भी प्रावधान करती है, जैसे कि नौकरी में, इसके अलावा एजुकेशन में, ताकि जो जितने भी दलित जाति के लोग, दलित वर्ग के लोग हैं या फिर हाशियाई स्थिति में जो लोग हैं, वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा आगे आ सके। और सबसे ज़्यादा जो मेडिकल कॉलेज होते हैं उनमें इनके लिए आरक्षण रखा जाता है, ठीक है। उसके बाद आपका एक क्रियाकलाप दिया गया है कि हम सब इंसान हैं और हम सब समान हैं। इस पर आपको दस लाइन लिखनी है, कोई भी दस वाक्य लिखने हैं या फिर चित्र बनाना है, ठीक है। क्वेश्चन फर्स्ट है आपका कि संविधान में लिखित अनुच्छेद पंद्रह और सत्रह के बारे में लिखिए। तो इसका आंसर आपका यहाँ से हो जाएगा, ठीक है, यहाँ तक कि पंद्रह में कहा गया है कि भारत के किसी भी नागरिक के साथ धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा और समानता के अधिकार का हनन होने पर दलित इस प्रावधान का सहारा ले सकते हैं। और सत्रह, अनुच्छेद सत्रह के बारे में आपको यहाँ पर लिखा गया है, तो आप यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक लिखेंगे कि सत्रह में अस्पृश्यता यानी छुआछूत का उन्मूलन किया जा चुका है। यानी कि अब किसी भी व्यक्ति के साथ पढ़ने या फिर मंदिर जाने और सार्वजनिक सुविधाओं का इस्तेमाल करने से उसे नहीं रोका जा सकता। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन सेकंड है आपका। क्वेश्चन सेकंड को आप यहाँ से करेंगे कि हाशियाई समूह के लोग अपने अधिकारों की रक्षा कैसे कर सकते हैं। तो हाशियाई समूह के लोग अब लोग अधिकारों की रक्षा करने के लिए कानून का सहारा ले सकते हैं और न्यायालय भी जा सकते हैं। अगर उनके कानून, अगर उनके अधिकारों का हनन होता है तो वो न्यायालय भी जा सकते हैं। क्वेश्चन थर्ड है आपका कि हाशियाई लोगों को सरकार कौन कौन सी सुविधाएं देती है। तो आरक्षण देती है, मुफ्त में शिक्षा देती है, स्कॉलरशिप देती है, ठीक है, ताकि जो हाशियाई वर्ग के लोग हैं वो भी आगे आ सके। और क्वेश्चन फोर है आपका कि आपके अनुसार गरीबी को समाप्त करने के लिए क्या उपाय हैं। तो सबसे पहले तो शिक्षा का प्रसार होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शिक्षा मिलनी चाहिए, रोज़गार मिलने चाहिए और इसके अलावा लघु उद्योग यानी छोटे जो उद्योग होते हैं इनका भी विकास होना चाहिए, ताकि जो लोग हैं वो अपनी डेली लाइफ की जो चीज़ें होती है कम से कम उन प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें। ठीक है।